Elite Study platform पर आप सभी का स्वागत है। इस सीरीज़ में हम डिस्कशन कर रहे हैं junior office assistant की कोचिंग के बारे में। आज का लेक्चर नंबर 36 है, जिसमें हम पढ़ेंगे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स टू रिमेंबर। यदि आपने इससे पहले के 35 लेक्चर नहीं सुने तो इसी यूट्यूब चैनल की प्लेलिस्ट में जाइएगा, सुन लीजिएगा, आपके लिए डेफिनेटली ये बहुत ही सहायक साबित होंगे। तो आज का जो सबसे पॉपुलर हमारा कंसेप्ट है, इसमें हम पढ़ेंगे आईबीएम के फाउंडर कौन है। देखिए आप इनके नाम यहाँ से आपने देखते रहना है। हमारी टीम के द्वारा यहाँ पे देखिए सबसे पहले आपको कंपनी का नेम उपलब्ध करवाया गया है, फाउंडर नेम है और ईयर है। मैं आपको इतना विश्वास दिलाता हूँ, इस टेबल में से यदि आप देखेंगे, इस ऊपर वाले टेबल नंबर एक की बात कर लेते हैं, जिसमें हम पढ़ेंगे I M I B M के बारे में पढ़ेंगे, H P, Intel, Microsoft, Apple, Dell, Yahoo, eBay, Google, Facebook, Twitter और फ्लिपकार्ट। यहीं से आपको एक प्रश्न जरूर देखने को मिलेगा, क्योंकि विभिन्न तरह के एग्जाम्स के अनुभव के आधार पे हम कह सकते हैं कि यहाँ से विभिन्न तरह के एग्जाम में एक आधा प्रश्न तो हमें देखने को जरूर मिलता ही है। यहाँ पे उन्हीं कंपनीज को लिया गया है जो सबसे पॉपुलर है। जैसे आप गूगल की बात करें तो लैरी पेज और सर्जी ब्रिन के द्वारा सितंबर उन्नीस सौ अट्ठानवे में इस कंपनी की नींव रखी थी। मार्क जुकरबर्ग के द्वारा फेसबुक की नींव रखी गई थी। ठीक है जी, तो ये सारे नाम आपने इस तरह से याद रख लेने हैं, यहाँ से आपको जरूर प्रश्न देखने को मिलेगा। इसमें हमारा बताने का इनपुटिंग का कोई भी यहाँ पे किसी भी तरह का कोई भी क्वेश्चन नहीं है। सिर्फ आपको क्या करना है, आपको इस वेबसाइट पे जाना है, Elite study co dot in website पे। ठीक है जी, उसके बाद आपको वहाँ पे एक जे ओ I T की बुक मिलेगी, उस बुक के ऊपर क्लिक कीजिए और उसके नीचे डिस्क्रिप्शन में जाके उसके कंटेंट्स देख लीजिए। सिक्सटी चैप्टर्स है इस किताब में, सिक्स हंड्रेड फिफ्टी सिक्स पेजेस की किताब है। दस इसमें ओल्ड क्वेश्चन पेपर भी सॉल्व किए गए हैं विभिन्न तरह के एग्जाम्स के, तो ये किताब आपके लिए बहुत ही सहायक साबित होगी। यदि आपने किताब परचेज कर ली है तो जे ओ I T के दस मॉक टेस्ट हमारी टीम के द्वारा दिए गए हैं, उसमें ओ एम आर सीट भी आपको मिलेगी। उस किताब को ऑर्डर कीजिएगा, छोटी सी किताब है, और अपने मॉक टेस्ट लगाइएगा और अपना स्कोर हमें कमेंट सेक्शन में बताइएगा, उससे भी आपको लाभ मिलेगा। उसके बाद देखिए इसी में यदि बात करें तो सेकंड आपको यहाँ पे मिलेगा पॉपुलर एप्लीकेशन एंड डिस्क्रिप्शन। ठीक है जी, तो देखिए भीम ऐप है, उसको लॉन्च किया गया है आ, आ, इंडियन गवर्नमेंट के द्वारा। क्या है, Bharat interface interface for payment है, काफ़ी पॉपुलर है हमारे भारत में। ठीक है जी, आ, इस ऐप को डेवलप किया गया था एन पी सी आई, इसका फुल फॉर्म बनता है national payments corporation of India के द्वारा। तो स्टूडेंट्स आप इसके माध्यम से मनी भेजते होंगे, तो ये आपको इसके बारे में याद रखना है। अगला है उमंग ऐप। उमंग ऐप को डेवलप किया गया था मिनिस्ट्री ऑफ इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के द्वारा एंड एन ई जी टी के द्वारा। और आपको यहाँ पे बता दें कि all the citizen to access all government departments and their services, इस तरह का ऐप है जिसके अंतर्गत आप विभिन्न तरह के डिपार्टमेंट्स और <coughs> सरकार की पूरी की पूरी इंफॉर्मेशन आप ज्ञात कर सकते हो।
IRCTC देखिए provides online package booking for encouraging tourism in India, ये भी आपको याद रखना है। डिजी लॉकर के बारे में आपको पता होगा, विभिन्न तरह के आप यहाँ पे अपने जितने आपके डॉक्यूमेंट्स हैं, जैसे आपके पास गाड़ी है तो गाड़ी के जितने भी इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स है या आपकी क्वालिफिकेशन के डॉक्यूमेंट्स है, आप यहाँ पे सेव कर सकते हैं और भारत सरकार के द्वारा ये मान्यता प्राप्त ऐप है। एम पासपोर्ट सेवा है, एम परिवहन है, ट्राई का भी ऐप है। देखिए विभिन्न तरह के ऐप्स है, कुछ पॉपुलर ऐप हमने यहाँ पे ऐड किए, एक बार आप इनको भी पढ़ लीजिएगा। इसके नीचे भी आप देखेंगे ये ऐप भी आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण है, बस आपने इनको एक बार स्टडी कर लेना है, कहीं से भी आप प्रश्न बने तो आप इसका उत्तर सही ढंग से कर लेंगे। अब देखिए इन्वेंटर और इन्वेंशन है, this is very important concept. देखिए चार्ली बेबेज का नाम तब भी आता है तो ये तो कंप्यूटर की दुनिया के जनक रहे हैं, तो एनालिटिकल इंजन इनके द्वारा 1822 में बनाया गया था। इसी तरह से जो टॉप हमें लगा, हमारी टीम को लगा जो इम्पोर्टेंट इन्वेंटर है जहाँ से प्रश्न बन सकता है या पहले इतिहास में बना है, तो उन चीज़ों को यहाँ पर आपको डाल दिया गया है। एक बार आप इसकी रीडिंग कर लीजिएगा, सेकेंड टाइम रिवाइज कीजिएगा और आपका प्रश्न यहाँ से भी एक पक्का हो जाएगा। अब देखिए कुछ वर्षों से भी प्रश्न पूछे जाते हैं। यदि आप जैसे हमारी टीम ने क्या किया है कि पिछले दस वर्षों के विभिन्न तरह के जो कंप्यूटर से संबंधित एग्जाम हुए उनके ओल्ड क्वेश्चन पेपर डिस्कशन किए थे, उनको पढ़ा था, उनका अध्ययन किया था, तो उनको लगा कि इस तरह के प्रश्न भी आते हैं, तो इसीलिए इस चैप्टर को एक यूनिक सा नाम दिया गया जो आपने देखा होगा इंपॉर्टेंट पॉइंट्स टू रिमेंबर। <clears throat> ये उसी का सोच का नतीजा है जो कि विभिन्न तरह के क्वेश्चन पेपर को पढ़ने के बाद हमारे दिमाग में आया था। तो यहाँ पे देखिए ईयर से भी प्रश्न पूछा जाता है कि एनिक कंप्यूटर, एनिक जो आया था कंप्यूटर कब ये फाउंडेड किया गया था, 1946 में किया गया था। और थोड़ा सा आप इनको भी एक बार कर लीजिएगा। जैसे आपसे पूछा जा सकता है कि माइक्रोसॉफ्ट कॉरपोरेशन कब फाउंडेड हुई थी, 1975, आप इसका उत्तर करेंगे। ये बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है स्टूडेंट्स। यदि आपने तन मन धन से सच्ची लगन से आप JOIT की परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं, देखिए टाइम वेस्ट मत कीजिएगा और आपको इतना गोल्डन अपॉर्चुनिटी ज़िंदगी में नहीं मिलना है। One thousand eight hundred sixty nine ये वैकेंसीज हो चुकी है। JOIT की बहुत बड़ी परीक्षा है JOIT की हिमाचल प्रदेश में इक्कीस मार्च 2021 को होने जा रही है। तन मन धन से आप अपनी तैयारी कीजिए और जो मैंने आपको किताब और मॉक टेस्ट बताया, इसके अलावा आप ये ईयर बुक है हमारी, इसमें करंट अफेयर्स है, उस किताब को भी परचेज कीजिए, क्योंकि हो सकता है एक एक प्रश्न के लिए आपको संघर्ष करना है। इस किताब में यदि हम बात करें जो हमारी किताब है तो इसमें वर्ष भर के करंट अफेयर्स संग्रहित किए गए हैं। अब देखिए आप पॉपुलर लैंग्वेज एंड फाउंडर की बात करें तो देखिए यहाँ से प्रश्न आएगा कि नहीं आएगा, आप अपने आप से खुद पूछ लीजिए। देखिए यहाँ से भी आपको प्रश्न आएगा, सिंपली आपको उनके नाम याद रखने हैं। देखिए सी सी प्लस प्लस के बारे में तो हमने पढ़ा हुआ है, ये तो आपको याद ही होगा और ये बहुत ही पॉपुलर कंसेप्ट है, यहाँ से तो प्रश्न पहले भी पूछे जा चुके हैं, तो इसके अलावा भी आप एक बार इसको रिव्यू कर लीजिएगा। और अब देखिए स्टूडेंट्स यहाँ पे आप लास्ट में आ जाएंगे तो आपको मिलेंगे कुछ महत्वपूर्ण इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स मिलेंगे, ठीक है। ये इसमें देखिए मैं पढ़ के बताऊंगा आपको तो कोई ज़्यादा लाभ नहीं होने वाला है, ठीक है जी। तो किताब आपके हाथ में होगी तो एक बार आप इनको भी रिव्यू कर लीजिएगा। अगले वीडियो में हम आगे बढ़ेंगे बहुत ही महत्वपूर्ण कंसेप्ट के साथ, जिसमें लेक्चर नंबर थर्टी सेवन होगा, उसका इंतजार कीजिए।
तो शीघ्र ही हम आपको वीडियो भी उपलब्ध करवाएंगे। तो बुक्स के लिए आप विजिट करेंगे Elite Study co dot in website को। Thank you very much, keep watching Elite Study YouTube channel.